जनादेश भारत देऊश और आपके शाहत मैं हूँ मंता से तो चलिए सुरुआत करते हैं आज की कुछ करते हैं विजनोर लोकसभा सीट से रालोट के नवनिर्वाचित सांसद चन्दन चौहान का जोरदार स्वागत किया गया आप देख रहे हैं जनादेश भारत न्यूस चैनल पर हमारे सहयोगी समवाददाता निरजपाल की यह लेटस्ट खबर हिंदी में चन्दन चौहान ने कहा कि वह बाहर के नहीं है जन्ता के बीच के हैं जन्ता उन्हें हर समय साथ पाएगी अगले 150 दिन तक वह जन्ता के द्वार जाने का अभियान चलाएंगे जहां वोट मांगने नहीं जा सके वहाँ भी लोगों की समस्या जानने जाएंगे और जल्दी ही बिजनौर में सांसद आवास मिलेगा और उसमें सांसद बैठा मिलेगा दरसल बिजनौर लोकसभा सीट से राष्ट्रिय लोकदल और भारतिय जन्ता पार्टी के गटबंधन के प्रत्याशी चंदन चोहान ने लोकसभा चुनाव में जीत हासल की है चुनाव जीतने के बाद चंदन चौहान पहली बार बिजनौर पहुँचे और एक निजी बैंकेट हॉल में आयोजित कार्यक्रम में चंदन चौहान का जोरदार स्वागत किया गया इसके बाद मीडिया से बात करते हुए चंदन चौहान ने कहा कि जब वोट मांगने के लिए जाते तो थे तो कई जगह बुजरगोवल लोगों ने उनकी जेब में परची रखी उन पर लिखा होता था कि वह चुनाव जीत कर क्षेत्र में नहीं आएंगे उन्होंने वह सभी परची संभाल कर रखी हैं वहर क्षेत्र खास तोर से वहां जाएंगे जहां उन्हें ये परची दी गई जन्ता के बीच जाएंगे और उनकी समस्या का निस्तारन करने का प्रयास करेंगे जन प्रतिनिदी के बारे में चुनाव जीत के जनता के बीच में न जाने की लोगों की धरना को गलत सिधा करेंगे इस दोरान उन्होंने कहा कि सम्मानित लोकसभा की जनता ने राश्ट्रिय लोगदल भाजपा को बहुत सम्मान देने का काम किया आज पदाधिकारी के कार्यकरताओं ने एतिहासिक स्वागत प्यार और आशीरवाद और किस रूप से स्वर्गिये चौदरी चरन सिंध की नीतिया चले जो आने वाले विक्सित भारत और विक्सित बिजनौर बने उसके लिए हम सब ने बैठ कर अपने आदर्शों को याद क का काम किया उन्होंने कहा कि सबसे पहले उनके पिता स्वर्गिये संजै सिंध चौहान ने जिले में केंड्रिय विद्याले के लिए प्रयास किया था अब अपने पिता के सपने को पूरा करेंगे साथ ही संबंदित अफसर से मिलकर केंड्रिय विद्याले के निर्मान को जल स्वास्त का विशह है जो स्वास्त आने वाली नसलों के लिए हानी कारक उसको तुरंट गंबीरता से लिया जाएगा मैं विश्वास्त दिलाता हूं इस जनित के मुद्य को संसत और सदन के माध्यम से आप सबसे पूरी जानकारी लेके उचित प्लैटफॉर्म पे उठाके इ और भी बहुत बाते हैं करेक्टिविटी की हो चाहे बहतर सिक्षा की हो सडकों की हो इन सब पे मिलके जो हमारे एंडिये घटक दल की बैठक है उसमें नेता चुना जाएंगे आधनिये आज सब मिलके नरेंद्र मोधी जी को वहाँ पर जो उनका सौ दिन का आगला क्या प् आगला करें तो यहां जैसे लोग परिसान है तो उसके लिए क्या करने हो देखिए कोई भी घर किसी का गिरना कोई रानितिक विसे नहीं है घर एक ऐसा स्थान होता है जिसे हर वे हर एक व्यक्ति को एक ठीडिया को भी एक गोशले की जूरत पड़ती है जो आप और कहीं का जिकर करा वो घर वहां मिला अगर हटाया गया तो दूसरा मिला भी हो तो यह व्यवस्ता है सरकारों की कोई नहीं नहीं अगर नहीं जाता है तो उसकी व्यवस्ता पहले करी जाती है तो अगर ऐसा कोई विसे आप लोग मुझे या कोई छेत्र का सम्मान से बताना चाहता हूं किसी भी व्यक्ति का घर तूटनाया काम नहीं हूं